यूपुरी सिटी कोतवाली के जावाच, S.I. दीपक पालिया और S.I. सुमिर शर्मा की नजर से लुटेरे नहीं बच पाए, तीनों यूएकों को पुलिस ने धर्दबोचा है आपको बता दे कि सुनिल वर्मा निवासी शिव कॉलोनी अपने निवास से पोहरी चोराहे तरफ पैदल जा रहा था तबी अचानक दो लड़कों ने आकर उसका ओपो कमपनी का मोबाईल और नगत 19,000 रुपे और आहत में पहना चांदी का कड़ा चीन कर भाग गये जिसके रिपोर्ट सुनिल ने सीटी कोत वाली आग कर की यह घटना शहर के बीचो बीच घटित हुई थी इस मामले को गमिरता से लेते हुए पुलिस सधिक शक राजे सिये चंदेल ने पुलिस टीम बना कर आपरात के खुलासे कर आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफतार कर लिया एवं घटना में लूटा हुआ मोबाइल वद चांदी का कड़ा भी बरामत किया शिव पूरी से यूसफ खान के रिपोर्ट इसमें पुलिस ने करी बार लगा तर आसपास जब बता किया तो फाइनली आज इसमें सफलता मिली है उसमें हम लोगों ने तीन बजमाश पकड़े हैं एक कलूर मुबारख है एक अलताफ है और एक गुलू बातम है यह तीनों को पकड़ा है इंसे घटना में प्लिक्त जो इसमानेता कई सारे काम अलालग करते हैं एक ग्राइवरी करता है एक बेंटिंगा काम करता है और जब यह घटे हो जादे तो तो शराब पीकर यह इस तरह की वारदातें करते हैं तो इसमें और भी इन से पुछना चोड़े हो सकता है कुछ और गटना है लिए इनसे पता ल इसमें कुछ जानकरी मिली थी कि जो इस तरह के लोग है अपना यहां आसपास पे जो गुंपते रहते हैं इदी में से कोई लोग है एक चेरे का हुलिया भी आया था कि फुड़ा से एक वेती काभी मतलब वजन काफी जादा है उसका उसमें से बीच में कुछ संदिगों से सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुले झाल